So hello dear students, welcome to the G Centric. और अभी तक हम लोग कंस्ट्रक्शन डिटेल में किस मटेरियल तक पहुंचे थे? कोर मटेरियल हम लोगों ने ईजाद किया था और कोर मटेरियल हम लोग CRGOs बनाया था। हम लोगों ने एक कास्ट आयरन से CRGO तक की हम लोगों ने यात्रा कर ली है और उसके बाद हम लोगों ने देखा था किस तरह से Faraday law of electromagnetic induction proof किया था। अब हम लोग चलिए देखते हैं कि गेट पॉइंट ऑफ व्यू से ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। बट पिछले कुछ सालों में क्या हुआ है, सारे सब्जेक्ट में कंस्ट्रक्शनल डिटेल पे बहुत ज्यादा फोकस नहीं किया गया है, ऑपरेशनल डिटेल पे ज्यादा क्वेश्चंस आते हैं आपके। कोई भी सब्जेक्ट उठा के देख लीजिए आप, ऑपरेशनल डिटेल जहां पे आपका एक सब कुछ डिवाइस बना हुआ है, इनपुट दीजिए और आउटपुट आपको फाइंड आउट करना है। कंस्ट्रक्शन डिटेल को बहुत ज्यादा तवज्जो दी नहीं गई है। बट हम लोग इलेक्ट्रिकल मशीन की जब बात करें तो बिना कंस्ट्रक्शन से हम लोग सिर्फ ऑपरेशन पढ़ेंगे तो हमें फील नहीं आएगा कि असल में ट्रांसफार्मर दिखता कैसा है, इंडक्शन मशीन दिखती कैसी, सिंक्रोनस मशीन दिखती कैसी है। तो हम चाहेंगे कि कंस्ट्रक्शन पढ़े, बट उतना ज्यादा पीएचडी नहीं करेंगे हम लोग कंस्ट्रक्शन पे, सिर्फ उतना पढ़ेंगे जितना हमारी रिक्वायरमेंट है, जितना हमारे लिए काम का है, जितना हमारी इमेजिनेशन करने में हमें दूसरे कॉन्सेप्ट पढ़ने में हेल्प हो जाए उतना हम पढ़ेंगे, उससे ज्यादा नहीं पढ़ेंगे। तो चलिए आपके सामने आज मैं लेके आया हूं एक ट्रांसफार्मर का ब्रीफ डायग्राम। तो सबसे पहले हम लोग कोर मटेरियल, ये कोर मटेरियल हम लोगों ने इजाद कर चुके थे। हम लोग कोर मटेरियल किससे बना होता है? CRGOS material से बना होता है, ठीक है। तो अभी हम पावर ट्रांसफार्मर में CRGOS material ही यूज करते हैं। कैसे बनेगा कोर की मैं अलग से वापस से डिटेलिंग करूंगा, ठीक है गाइस। तो इस कोर के ऊपर मैंने एक वाइंडिंग HV और एक LV wound कर दिए। इस सेंस ऑफ वाइंडिंग को भी मैं आगे चल के बताऊंगा किस तरह से सेंस ऑफ वाइंडिंग होता है, ऐसा नहीं कि अपनी मर्जी आए वैसा कर दिया हमने, ठीक है। तो यहां पर HV और LV, suppose ये हाई वोल्टेज और ये लो वोल्टेज वाइंडिंग को मैंने रैप अप कर दिया और उसके बाद एक बड़े से टैंक में इसको मैंने डिप कर दिया। ये जो बड़ा टैंक है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेन टैंक। ट्रांसफार्मर का क्या है, ये मेन टैंक है, मेन टैंक, ट्रांसफार्मर का मेन टैंक है। इस मेन टैंक के अंदर ऑयल फिलअप है, जो रेड तरह के डॉट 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 दिखाई दे रहे हैं आपको, डैश डैश डैश, ये सारा क्या है, ट्रांसफार्मर ऑयल है। और ऑयल फिलिंग हम लोग कहां से करते हैं, नीचे से करते हैं, क्योंकि ऊपर से अगर ऑयल फिलिंग करेंगे तो एयर होने की पॉसिबिलिटी है और हम चाहते हैं कि इस ट्रांसफार्मर के टैंक में एक भी एयर बबल नहीं आना चाहिए, ठीक है। क्योंकि पर्पस, ये जो ट्रांसफार्मर ऑयल है इसका पर्पस क्या है, एक तो कूलिंग प्रोवाइड करवाना और दूसरा इंसुलेशन। इन वाइंडिंग्स के बीच में जितना ज्यादा अच्छा इंसुलेशन बना रहेगा, इलेक्ट्रिकल आइसोलेशन है, इन दोनों के बीच में कोई भी फिजिकल कनेक्शन नहीं है, कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं है, दोनों आइसोलेटेड कॉइल्स है, ठीक है। और इस ऑयल को हम लोगों ने कूल करने के लिए, जब हम लोगों ने सरकार राज मूवी आई थी तो उसमें अमिताभ बच्चन ने देखा होगा आपने पोस्टर जो देखा होगा उसमें वो कप और प्लेट में चाय पीते हैं। प्लेट में क्यों चाय लेते हैं? क्योंकि सरफेस एरिया बढ़ जाता है। किसी भी लिक्विड को अगर मुझे ठंडा करना है जल्दी से तो उसका सरफेस एरिया बढ़ा दो। तो सेम कॉन्सेप्ट हम लोग कहां लगाते हैं, ऐसा नहीं है कि अमिताभ बच्चन की फिल्म के बाद लगाया हमने, that is the property of fluid. तो हम लोगों ने देखा कि जो फिन्स है ये साइड में हम लोगों ने क्या करा, इस ऑयल को ज्यादा सरफेस एरिया से फ्लो करवाना है तो ट्रांसफार्मर के आसपास एक हम लोगों ने फिन्स दे दी। ये मैंने दो ही बनाई है, हो सकता है 3 4 5 भी मिले। आपके घर के आसपास जो भी ट्रांसफार्मर होगा उसके पास में देखिएगा कुछ इस तरह से रेक्टेंगुलर डिजाइन होगा। ये अभी मैंने सिर्फ 2D में बनाया है। एक रेक्टेंगुलर शेप में एक स्लाइस होगी इस तरह से, 3 4 5 6 भी हो सकती है, जिनको बोलते हैं हम लोग फिन्स। दोनों साइड होती है वो, जिससे कि क्या हेल्प होती है, सरफेस एरिया बढ़ जाता है ऑयल फ्लोइंग का, तो ऑयल जल्दी से ठंडा हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, नेचुरल कूलिंग बोलते हैं। नेचुरल तरीके से हम ऑयल को ठंडा कर रहे हैं। उसके बाद हम लोग क्या चाहते हैं कि जो HV और LV इन पे सप्लाई या फिर हम लोग जहां से लोड लगाएंगे वो कहां से लगाएंगे, with the help of bushings. तो यहां पे देखो आप, ये बुशिंग्स नजर आ रही है, ये सिरामिक मटेरियल की बनी होती है और ये बड़ी बुशिंग्स है, छोटी बुशिंग्स है। क्यों? क्योंकि जो बड़ी होगी वो HV side होगी और LV side क्या होगी, छोटी बुशिंग्स। अगर आपसे कोई पूछे कि ट्रांसफार्मर को देख के बताना है किस साइड LV किस साइड HV है, तो आप क्या देखोगे, सबसे पहले बुशिंग्स का साइज देख के बता सकते हो। जिधर बुशिंग बड़ा है उस साइड क्या होगा, HV होगा, छोटे बुशिंग्स क्या होंगे, LV होंगे। ठीक है गाइस, तो चलिए, और ये हम लोगों ने एक्सपांशन वॉल दे दिया है, एक्सपांशन पाइप दे दिया है कि अगर ओवरफ्लोइंग होए ऑयल का तो यहां से बाहर निकल जाएगा ऑयल। ठीक है गाइस, उसके बाद हम लोग आते हैं, ये ऑयल कहां जाएगा, धीरे धीरे एक इसको बोलते हैं वेंट पाइप। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, वेंट पाइप। और ये कितना डिग्री होता है, लगभग लगभग 9.5 डिग्री के आसपास मोड़ा जाता है। ये मैकेनिकल वालों का काम है, कितना क्या मोड़ना, ऑयल का फ्लो कितना होगा, ये सब मैकेनिकल वाले काम करते हैं। तो जैसे ही इस पाइप को मोड़ेंगे, इसको बोलते हैं vent pipe, that is Buchholz relay. Buchholz relay transformer के जितने भी इंटरनल फॉल्ट आते हैं उससे प्रिवेंट करता है। इसको मैं डिटेलिंग में बताऊंगा आगे चल के, इनलार्ज करके बताऊंगा कि बकोल्स रिले का असल में फंक्शन क्या है। उसके बाद ऑयल कहां, ये वाला कहां कनेक्टेड होता है, कंजर्वेटर से। कंजर्वेटर का क्या पर्पस है, सबसे पहला पर्पस है कंजर्वेटर का कि इस ट्रांसफार्मर के मेन टैंक को क्या करना, हमेशा फुल्ली फिल करके रखना है, उसको 100% फिल करके रखना है, क्योंकि मौसम के हिसाब से या फिर लोड के वेरिएशन के हिसाब से ऑयल का क्या हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है या फिर एक्सपांड हो सकता है, ऑयल का विस्कोसिटी वेरी कर सकता है। तो जब ऑयल थोड़ा विस्कस हो जाएगा तो लेवल डाउन हो जाएगा, तब ये कंजर्वेटर क्या करेगा, फिल कर देगा। और जब गर्मियों के टाइम पे किसी लोडिंग के हाई लोड जब लगा है तो एक्सपांड करेगा अगर ऑयल, तो यहां पर एक्स्ट्रा ऑयल कहां कैरी करेगा, कंजर्वेटर के अंदर। तो conservator 60 to 70% oil fill करके रखता है ताकि मेन टैंक को क्या करे, एक अपने जितना भी उसका बेंचमार्क बना रखा हम लोगों ने, फुल्ली फिल होना चाहिए। ये पूरा इसका लेवल मेंटेन करने के लिए क्या हेल्प लेंगे हम लोग, कंजर्वेटर की हेल्प लेंगे। उसके बाद ऑयलिंग का, ये हर जगह पे लॉकिंग लगी रहती है, हर जगह पे सेंसर लगे होते हैं कितना कितना हो रहा है सारा चीजें। उसके बाद इससे कनेक्टेड है हमारा ब्रीथर। ब्रीथर जो कि आउटसाइड से ग्लास का बना होता है, इसके अंदर सिलिका जेल के क्रिस्टल्स होते हैं जो कि इंप्रेग्नेटेड विथ क्या होते हैं, कोबाल्ट क्लोराइड। इसमें क्या होता है, जब इसमें क्रिस्टल, ये इसका पर्पस क्या है, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करता है। ऑयल के अंदर जो भी मॉइस्चर होगा, मॉइस्चर कंटेंट जो भी होगा उसको एब्जॉर्ब करेगा। उसको पता कैसे चलेगा कि एब्जॉर्ब कर लिया है, तो हम लोग देखेंगे जब सिलिका जेल ये इंस्टॉल करते टाइम पे ब्लू कलर होगा, व्हाइट ब्लूइश होता है असल में तो, बट हम लोग ब्लू बोल देते हैं। और जब इसने मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लिया ऑयल के अंदर से, तो it turns into the pink colour, pink colour के अंदर तब्दील हो जाएगा। तो जैसे ही पिंक कलर दिख जाएगा तो हमको पता चल जाएगा कि ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो चुका है, इसका मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको बदल देंगे। ठीक है गाइस, तो यहां पर ये ऑयल के अंदर से मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने के लिए काम आता है, और ग्लास का इसलिए बनाया जाता है ताकि क्रिस्टल हमें क्लियरली दिख सके कि कौन सा कलर है। तो इंस्टॉल करते टाइम पे ब्लू कलर, जब इसने मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लिया तो क्या हो जाएगा, पिंक कलर हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से कंस्ट्रक्शन है। और एक और चीज, इस कंस्ट्रक्शन के नीचे एक बेस लगा रखा है, ये दो व्हील है, क्योंकि ट्रांसफार्मर ऐसा नहीं कि उठा के ले गए कंधे पे और हो गया। ये जो छोटे ट्रांसफार्मर की बात है अगर, तब तो हम कर सकते हैं, बट जब बड़े ट्रांसफार्मर होंगे तो उनको आसानी से उठाया नहीं जा सकता। तो उसको कई बार प्लांट के अंदर रेलवे ट्रैक बिछाया जाता है। रेलवे ट्रैक ऐसा नहीं कि पूरा ट्रैक हमेशा के लिए बिछा रहता है, दो तीन पटरियां ले लेके उसको रेलवे ट्रैक के सहारे, क्योंकि व्हील लगे हुए हैं ये उस ट्रैक के हिसाब से लगे होते हैं, उस ट्रैक पे रोलर कर करके हम लोग ले जाते हैं। तकरीबन तकरीबन मेन गेट से ट्रांसफार्मर जहां असल में लगता है पावर प्लांट में, वहां तक ले जाने में कम से कम 8 से 10 दिन लग जाते हैं, इस व्हील के सहारे ले जाते हैं हम लोग। ठीक है, तो इस तरीके से ट्रांसफार्मर का एक डिटेलिंग है ताकि आपको जब भी ट्रांसफार्मर देखो तो एक इमेजिनेशन क्रिएट होना चाहिए। मशीन सीखने के लिए आपको इमेजिनेशन होना बहुत जरूरी है, क्योंकि फ्लक्स ना मैंने देखा है ना किताब छापने वाले ने देखा है, ये सब हमारा इमेजिनेशन है। तो आपका जितना अच्छा इमेजिनेशन होगा उतना अच्छा आप मशीन सीखोगे। तो ट्रांसफार्मर आप अपने आसपास देख सकते हो, इसमें हो सकता है बकोल सेल आपको नहीं देखने को मिले, कंजर्वेटर जरूर देखने को मिलेगा सर्कुलर शेप में। ठीक है, तो आपको कोर के बारे में, बकोल्स रिले के बारे में डिटेलिंग और मैं आगे बताऊंगा, जो जो मेन फीचर है, ट्रांसफार्मर ऑयल कौन से टाइप का यूज करते हैं, इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, कुछ कुछ चीजें मैं और डिटेलिंग बताऊंगा। तो इस तरीके से आपका ये डायग्राम है जिसमें एक मेन टैंक, एक conservator, fins, bushings, relay, Buchholz relay जिसको बोलते हैं हम लोग, और सिलिका जेल जिसको हम लोग ब्रीथर बोलते हैं। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से कंस्ट्रक्शन का डिटेलिंग होता है कंप्लीट आपका। कोर की एक्स्ट्रा डिटेलिंग और सारी चीजें मैं अभी आने वाले लेक्चर्स में बताऊंगा। चलिए गाइस, I hope आपको मजा आया होगा इस डायग्राम को देख के कि कैसे ट्रांसफार्मर वर्क करता है। ठीक है गाइस, ये हमेशा ऑयल के अंदर डिप्ड रहता है, ये सीआरजीओ का बना हुआ मटेरियल है। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में और डिटेलिंग के साथ। सो ट्रांसफार्मर के कंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद अब हम आते हैं उसके जो भी कंस्ट्रक्शन में यूज होने वाले मेन कंपोनेंट है उनके बारे में थोड़ा थोड़ा ब्रीफ आइडिया और ले लेते हैं हम लोग। तो चलिए देखते हैं। नंबर 1 कोर। हम लोगों ने देखा था कि ट्रांसफार्मर के कंस्ट्रक्शन में कोर के ऊपर क्या किया था हम लोगों ने, वाइंडिंग रैप अप की थी। कोर कैसा होना चाहिए? कोर क्या करता है, ट्रांसफार्मर के अंदर दोनों वाइंडिंग्स के बीच में एक मैग्नेटिक पाथ प्रोवाइड करता है, जिसकी वजह से म्यूचुअल फ्लक्स ज्यादा से ज्यादा हो और लीकेज कम से कम हो। इस वजह से कोर मटेरियल के ऊपर हम लोगों ने काफी एनालिसिस किया। हम लोगों ने कास्ट आयरन से लगाकर पहुंचते पहुंचते हम लोग CRGOs तक पहुंचे थे। उसके बाद देख लीजिए कोर क्या होता है। Magnetic core of a transformer, magnetic core of magnetic क्यों बोला? क्योंकि मैग्नेटिक पाथ प्रोवाइड करता है, इस वजह से इस कोर का नाम क्या बोलते हैं हम लोग, magnetic core. Magnetic core of a transformer is made up of stacks of thin laminations 0.35 mm thickness of cold rolled grain oriented silicon sheet steels lightly insulated with varnish. तो गाइस अभी तक हम लोगों ने देखा कि जो जिससे ऐसा नहीं होगा कि मटेरियल डायरेक्ट लाए, मटेरियल को लगा, हम लोग एक रॉ मटेरियल निकाल लिए और CRGOs form कर लिया और ट्रांसफार्मर बना देंगे, ऐसा नहीं होता है। उस मटेरियल को जो CRGOs का मटेरियल का बन चुका है बड़ा मटेरियल, उसके छोटे छोटे स्लाइस हम लोग पीसेस करेंगे। देखिए जस्ट लाइक अलग अलग डिपेंड करेगा कोर टाइप है या शेल टाइप। अभी मैं इस डिस्कशन के बाद, कंस्ट्रक्शन के बाद कोर टाइप और शेल टाइप पढ़ाऊंगा। तो अभी मैं थोड़ी देर के लिए बता देता हूं कि इस तरीके से एल शेप में और ये दूसरा उल्टा एल, ये दो तरीके पीसेस कट करेंगे हम लोग, इस एल के फॉर्म में और दूसरा इन्वर्टेड एल के फॉर्म में पीसेस कट करते जाएंगे और इनको एक दूसरे के ऊपर लगा देंगे। जस्ट लाइक कि अगर हम लोगों ने ब्लैक ऐसा लगाया है तो इसके ऊपर ये क्या हो जाएगा, ब्लू कलर का एल उल्टा इस तरीके से लग के ये रेक्टेंगुलर फॉर्म कर देगा, रेक्टेंगुलर फॉर्म कर देगा। और ऐसे बहुत सारे एल और इन्वर्टेड एल की कटिंग वन बाय वन चिपकाएंगे। पहले ब्लैक वाला एल, फिर ब्लू वाला, फिर ब्लैक वाला, फिर ब्लू वाला, ब्लैक वाला, ब्लू वाला, इस तरीके से चलते जाएगा। नंबर ऑफ एल्स बनाते जाएंगे जिससे कि हमको एक थिकनेस मिल जाएगी। ये थिकनेस को हम क्या करेंगे, पंच कर देंगे। और इसके बीच में याद रखिएगा एक लाइटली इंसुलेटेड विथ वार्निश, दोनों एल किससे है, वार्निश से थोड़े से लाइटली इंसुलेटेड है। आपने अगर वो छोटा वाला जो ट्रांसफार्मर आपको दिखा होगा जिसमें कई बार ई शेप भी आता है, ई शेप मतलब कि शेल टाइप की बात हो रही है, वो अभी बताऊंगा। कोर टाइप और शेल टाइप दोनों का कंस्ट्रक्शन बताऊंगा। ये मेनली कोर टाइप के उसमें होता है, कोर टाइप का एज it is में पढ़ाऊंगा आगे, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में ये जो एल होते हैं ऑलरेडी थिक लेमिनेशंस होता है, इसमें 0.35 mm का बना होता है। और इन ये दोनों एल जो एक दूसरे से भी इंसुलेटेड होंगे वो किससे होंगे, वार्निश से। तो आपको देखो मैंने रेड कलर में क्या बना रखा है, वार्निश बना रखा है। तो एक एक ये एल, ये एल, ये नंबर 1 2 1 2 1 2 इस तरीके से चलते जाएगा और इन दोनों को प्रेस कर देंगे, पंच कर देंगे हम लोग, और इस तरीके से होगा। इसका फायदा क्या होगा गाइस, इसका फायदा ये होगा, देखिए पंच जैसे ही करते हैं, क्योंकि हमको क्या करना है, मेनली कोर लॉस को कम करना है। कोर लॉस मतलब एडी करंट और हिस्टेरिसिस लॉसेस। ये करने की वजह से कोर लॉस कहीं ना कहीं मिनिमाइज होंगे, क्योंकि हमारा जो एडी करंट है उसके पाथ को हम कन्फाइंड कर देंगे। पहले एडी करंट पूरा, अगर मान लो ये इस तरह से एल का फॉर्म नहीं बनाए और एक ही मटेरियल से हम लोग अगर कोर बना दे तो ज्यादा पाथ मिलेगा एडी करंट को ट्रेवल करने के लिए, ठीक है। एडी करंट क्या होता है क्या नहीं होता है वो सब मैं आगे पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो एडी करंट के पाथ को बहुत ज्यादा लंबा रास्ता मिलता है, उस पाथ को हम लोग क्या करते हैं, कट कर देते हैं, कन्फाइंड कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारे कोर लॉसेस कम हो जाएंगे। आगे पढ़ाऊंगा, जब एडी करंट पढ़ाऊंगा तब इसको वापस से मैं समझा दूंगा एक बार। ये जो पंच करने के बाद होगा क्या, जैसे अगर किसी चीज को हम लोग पंच करेंगे, इन दोनों को पंच कर देंगे, उसके बाद हमारे इसमें क्या होगा, मैकेनिकल स्ट्रेस डेवलप हो जाता है इनकी एजेस के ऊपर। ये एजेस है ना दोनों साइड की, इन एजेस के ऊपर क्या होगा, मैकेनिकल स्ट्रेस डेवलप हो जाएगा। अब देखो क्या करेंगे, ये पंच होने के बाद पहले तो हम लोग क्या करेंगे, एनिल्ड प्रोसेस से निकालेंगे। एनिल्ड प्रोसेस का मतलब क्या है कि अगर इसको बहुत ज्यादा टेम्परेचर पे हीट कर दो और उसके बाद कूल धीरे धीरे होने दो, जिससे कि लेमिनेशंस वगैरह परफेक्टली लग जाएंगे इसके ऊपर। तो एनिल्ड प्रोसेस का मतलब क्या है, किसी मटेरियल को बहुत ज्यादा टेम्परेचर पे हीट कर दो और इसको ठंडा फोर्सफुली मत करो, नेचुरली धीरे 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 स्लो प्रोसेस से इसको कूल डाउन होने दो। इस प्रोसेस को बोलते हैं एनिल्ड। इसको करने से क्या फायदा होगा, to relieve mechanical stress set at the edges by punching. Punching की वजह से जो मैकेनिकल स्ट्रेस डेवलप हुआ था वो क्या हो जाएगा, स्ट्रेस रिलीव हो जाएगा, जिसकी वजह से because stressed material has a higher core loss. मैंने अभी बता चुका था कि स्ट्रेस्ड मटेरियल अगर यूज करेंगे तो कोर लॉस ज्यादा मिलेंगे। ये प्रोसेस करने की वजह से कोर लॉस कहीं ना कहीं मिनिमाइज हो जाएंगे। तो इस तरीके से कोर का प्रोसेस है। आपको गेट के एग्जाम में इतना डिटेल पता नहीं होना चाहिए, जस्ट इंटरव्यू गाइडेंस, क्योंकि आप मशीन लाइफ में एक ही बार पढ़ रहे हो, दोबारा नहीं पढ़ोगे। इसमें इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको मैं साथ साथ देते जाऊंगा गेट के रिटर्न क्वेश्चन के साथ साथ। तो इस तरह से कोर का मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं, कोर इतना डिटेल में जा रहा हूं जिसकी वजह से आपको एक ब्रीफ आइडिया भी हो जाए, ताकि आप इंटरव्यू में जब जाओ तो आप ब्लाइंडली नहीं रहो, सिर्फ ट्रांसफार्मर का ईएमएफ इक्वेशन या वोल्टेज रेगुलेशन नहीं निकालते आना चाहिए, इससे भी ज्यादा की कहानी आपको पता होना चाहिए। चलिए गाइस, तो ये कोर के बाद हम लोग आएंगे सेकेंड कंस्ट्रक्शन का बड़ा फीचर है हमारा वाइंडिंग्स। तो वाइंडिंग्स कौन सा टाइप की होती है, दो टाइप की वाइंडिंग होती है, डिस्ट्रीब्यूटेड टाइप की और कॉन्सेंट्रेटेड टाइप की। डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब है कि 120 डिग्री क्या हो, स्पेस डिस्प्लेस्ड हो, जो कि हम बाद में पढ़ेंगे रोटेटिंग मशीन में। कॉन्सेंट्रेटेड वाइंडिंग में ऐसा नहीं है कि वाइंडिंग्स को आपको स्पेस में प्लेसिंग करने पड़े। इसका मतलब ये पेन लीजिए, इसके ऊपर एक के बाद एक के बाद एक के बाद टर्न लगा दीजिए, that is type of concentrated type, ठीक है।
Mainly made up of copper, copper या फिर ज्यादातर हम लोग एल्यूमिनियम स्ट्रैंड्स भी ले सकते हैं, बट मेनली हम लोग कॉपर ही यूज करते हैं वाइंडिंग में। और दूसरा है HV या LV type की वाइंडिंग हो सकती है, डिपेंडिंग ऑन the situation. ये अगर दो पेन है, इस साइड HV है, इस साइड LV है, तो नंबर ऑफ टर्न्स उसके हिसाब से हो जाएंगे, तो LV type की वाइंडिंग भी बोल सकते हैं और HV type की वाइंडिंग भी हम लोग बोल सकते हैं। ठीक है गाइस, प्राइमरी और सेकेंडरी बोलने से हम थोड़ा सा बचते हैं। एक्चुअली प्राइमरी और सेकेंडरी का मतलब है प्राइमरी वो वाइंडिंग जिसपे सप्लाई दे रहे हो वो प्राइमरी बन जा रही है, तो इसका मतलब सप्लाई अगर इधर दे रही है ये प्राइमरी हो जाएगी, बट LV HV कभी भी चेंज नहीं होंगे, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स तो हमने क्या कर दिए, पहले से कर दिए, बट सप्लाई हम लोग कभी भी दे सकते हैं। बनने के बाद सप्लाई मान लो इधर से चेंज कर दिया, ये प्राइमरी बन गया या सेकेंडरी बन गया, इसलिए आगे चल के प्राइमरी सेकेंडरी बोलने से ज्यादा अच्छा हम क्या बोलेंगे, HV और LV। ठीक है गाइस, तो HV और LV type की वाइंडिंग यूज करते हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट और इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है ट्रांसफार्मर ऑयल। इसका पर्पस आप जानिए, काफी एग्जाम्स में इसे पर्पस के बारे में पूछते हैं। तो ट्रांसफार्मर ऑयल क्या करता है, प्रोवाइड्स इंसुलेशन एंड कूलिंग। दो चीजें करता है, इंसुलेशन एंड कूलिंग। कूलिंग का मतलब ट्रांसफार्मर का ओवरऑल टेम्परेचर होगा उसको थोड़ा सा ठंडा रखता है। जस्ट लाइक हम लोग अगर बाइक वगैरह की बात करें तो हम लोग ऑयल क्यों चेंज करते हैं, सर्विसिंग के टाइम पे हम लोग ऑयल चेंज करवाते हैं, इंजन ऑयल, ताकि इंजन गर्म नहीं हो। गर्म तो होगा बट ओवर हीटिंग नहीं हो। तो ट्रांसफार्मर भी गर्म तो होगा अंदर, बट उतना ज्यादा गर्म नहीं होगा, थोड़ा सा उसका टेम्परेचर कूल कर पाएगा ये ऑयल। तो ऑयल का पहला पर्पस क्या है, कूलिंग, और दूसरा इंसुलेशन। दोनों जो हम लोगों ने डिप कोर को जो डिप कर रखा ऑयल के अंदर, तो ये जो LV और HV winding के बीच में क्या है, इंसुलेशन होना चाहिए। तो ये इंसुलेशन एक्स्ट्रा इंसुलेशन प्रोवाइड करता है ट्रांसफार्मर ऑयल। वैसे तो दूर दूर रख देंगे तो भी इंसुलेशन है ही सही, बट अगर ऑयल के अंदर डिप कर दिया तो और इंसुलेशन अच्छा हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, ये ऑयल किससे बना होता है, तो it is obtained by fractional distillation of crude petroleum. Crude petroleum के फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के बाद ही सारे हमारे ऑयल्स बनते, चाहे पेट्रोल की बात करें, चाहे डीजल की बात करें, चाहे केरोसिन की बात करें। तो ट्रांसफार्मर ऑयल भी उसी प्रोसेस का एक हिस्सा है। मेनली इनहेबिटेड ऑयल या फिर सिंथेटिक ऑयल्स यूज करते हैं हम लोग, एस्केराइट पायरोकॉल भी कभी कभी यूज करते हैं। ठीक है, प्रॉपर्टी क्या होना चाहिए ऑयल का, ऑलरेडी हमको पता है कि हाई डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होना चाहिए, लो विस्कोसिटी, विस्कोसिटी बहुत हाई नहीं होना चाहिए, लो विस्कोसिटी होना चाहिए, गुड रेजिस्टेंस होना चाहिए, high flash point, flash point और फायरिंग पॉइंट आपने अपने केमिस्ट्री में टॉपिक में पढ़ा होगा या नहीं भी पढ़ा हो तो रेडवुड एक्सपेरिमेंट होता है जिससे हम लोग फ्लैश पॉइंट और फायरिंग पॉइंट चेक करते हैं। तो ये हाई फ्लैश पॉइंट होना चाहिए। मतलब फ्लैशिंग का मतलब क्या है कि ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर के बाद ही ये फ्लैश करना चाहिए। ठीक है, और उसके बाद फ्लैशिंग के बाद क्या हो जाता है, फायर पॉइंट आ जाता है। और फ्री फ्रॉम क्या होना चाहिए, स्लजेस। स्लजेस वगैरह हम लोगों ने पढ़ी है कि वाटर वगैरह जो हम लोग देसी भाषा में हम बोलते हैं कि पानी की वजह से कंजी जो जम जाती है ना, ग्रीन ग्रीन, तो वो that is one type of sludges. तो यहाँ पे ऑयल में क्या होना चाहिए, स्लजेस नहीं होना चाहिए। ठीक है, और मॉइस्चर रिपेलेंट होना चाहिए, मॉइस्चर बिल्कुल नहीं आना चाहिए। मॉइस्चर के लिए पूरा पूरा हम लोगों ने क्या कर रखा है, सिलिका जेल वगैरह मॉइस्चर एब्जॉर्बर भी लगा रखा है, बट फिर भी ऑयल के अंदर मॉइस्चर रिपेलेंट प्रॉपर्टी होना चाहिए। तो कुछ प्रॉपर्टी है ये गेट एग्जामिनेशन तो नहीं, but other than GATE examination ये प्रॉपर्टी बहुत काम की है। कई बार चार ऑप्शंस होते हैं और हम लोग नहीं लगा पाते हैं, तो ये प्रॉपर्टी आपको जो भी ESC pre का और गेट के कुछ एक नंबर वाले मार्क्स में इंपॉर्टेंट है। चलिए इससे ज्यादा ट्रांसफार्मर ऑयल की और आवश्यकता आपको नहीं है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट हम लोगों ने कंजर्वेटर पढ़ा था। कंजर्वेटर की डिटेल आपको जानना नहीं है, आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि कंजर्वेटर क्या करता है, 60 to 70% fill करते हैं। इसका मेन पर्पस क्या है, ट्रांसफार्मर के मेन टैंक को फिल रखना, ठीक है, उसके अंदर ऑयल की कमी नहीं हो जाना। ब्रीथर, अगेन ब्रीथर हम लोग पढ़ चुके हैं, that is silica gel, इसके अंदर पूरा सब कुछ था, मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया था। उसके बाद बकोल्स रिले, बकोल्स रिले मैं अभी इसके बाद आपको पढ़ाऊंगा, बकोल्स रिले डिटेल में थोड़ा सा, है ना, कोर टाइप शेल टाइप पढ़ाना है और बकोल्स रिले पढ़ाना है, ये वही पढ़ाऊंगा, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बुशिंग्स फिर से हमको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी मैं बुशिंग्स के बारे में क्या बता चुका हूं कि बुशिंग्स क्या करते हैं हमें कि जो ट्रांसफार्मर के कोर पे जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन दे रखे उन कनेक्शंस को बाहर लाने के लिए काम आता है। ये बेसिकली काय से बना होता है, सिरामिक मटेरियल से बना, पोर्सलिन या फिर सिरामिक मटेरियल से बना होता है। एचवी साइड में बहुत ज्यादा सिरामिक यूज होगा, एलवी साइड में थोड़ा कम यूज होगा। क्यों? क्योंकि इंसुलेशन या सिरामिक की प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, वोल्टेज लेवल पे डिपेंड करती है। तो जिस साइड वोल्टेज ज्यादा डेवलप होगा वहां सिरामिक्स या बुशिंग्स का साइज क्या होगा, बड़ा होगा। नेक्स्ट एक फोर्स कूलिंग भी होता है। नॉर्मल ट्रांसफार्मर तो नहीं, जो प्लांट के अंदर ट्रांसफार्मर होते हैं वहां पे हम लोग फोर्स कूलिंग भी यूज करते हैं। नेचुरल कूलिंग कौन सी है, हम लोगों ने फिन्स जो यूज किया था ना, फिन्स ट्रांसफार्मर के आउटसाइड, वो क्या था हमारा नेचुरल कूलिंग था, नेचुरल तरीके से कूल हो रहा था, ठीक है। एटमॉस्फेरिक जो कूलनेस है उसको यूज करके हम लोग उस फिन्स में एक्स्ट्रा हम लोगों ने सरफेस एरिया दे दिया था, जिसकी वजह से नेचुरल कूलिंग हो रहा था। एक फोर्स कूलिंग होता है। फोर्स कूलिंग में ये होता है कि कुछ टेम्परेचर सेंसर लगे होते हैं, वो टेम्परेचर सेंसर के साथ साथ क्या कनेक्ट होता है, फैन कनेक्ट होता है नीचे की साइड में। अगर आप पावर प्लांट में विजिट करे होंगे तो आपने देखे होंगे वो फैन कैसे ऑपरेट होंगे, ऑटोमेटिक ऑपरेट होंगे। एक टेम्परेचर सेंसर लगा दिया हम लोगों ने, एक प्री डिफाइन बता दिया कि मान लो 70 डिग्री टेम्परेचर या 100 डिग्री टेम्परेचर अगर क्रॉस कर जाए तो ये फैन ऑटोमेटिक ऑपरेट हो जाना चाहिए। तो टेम्परेचर सेंसर इंडिकेट करता है कि फैन को चालू रखना है या बंद करना है, ठीक है। गर्मियों के टाइम पे ज्यादातर चालू रहता है, ठंडियों के टाइम पे कभी कभी फैन बंद भी हो सकता है। तो that is forced cooling. और ये ऑयल की वजह से जो था हमारा, ये क्या था, नेचुरल कूलिंग। ऑयल की वजह से, सॉरी, ऑयल एक तो कूल कर ही रहा था, बट फिन्स देके हम लोगों ने क्या कर दिया था, that is natural cooling. तो इस तरीके से ये मेन ट्रांसफार्मर के कंस्ट्रक्शन के फीचर है। इससे ज्यादा कि आपको ट्रांसफार्मर में कंस्ट्रक्शन की जरूरत नहीं है, ठीक है। बकोल्स रिले के बारे में मैं आपको एक बार और बताऊंगा कि बकोल्स रिले का असल में वर्किंग क्या होता है, क्योंकि इंटरव्यू में कई बार पूछ लिया जाता है कि बताइए, बकोल्स रिले बोर्ड पे भेज देते हैं आपको कि ड्रॉ करके बताइए कि कैसे वर्किंग होगा। तो बकोल्स रिले और टाइप ऑफ the transformer में पढ़ाऊंगा, शेल टाइप और कोर टाइप। तो चलिए देखते हैं जल्दी से हम लोग कि पहले कोर टाइप और शेल टाइप देख लेते हैं या फिर पहले बकोल्स रिले देखते हैं, दोनों में से कोई एक चीज देख लेते हैं। चलिए सो गाइस, अभी तक हम लोग ट्रांसफार्मर में क्या देख चुके हैं, उसके कंस्ट्रक्शन की जो जो ब्रीफ डिटेलिंग है वो सारी बता चुका हूं, डायग्राम बता चुका हूं। और डायग्राम में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी, कोर हो, वाइंडिंग हो, ट्रांसफार्मर ऑयल हो, ब्रीथर हो, एक बकोल रिले बाकी है वो बताऊंगा मैं आपको। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कोर जो हम लोगों ने पढ़ा था जिसका मटेरियल कौन सा यूज हो रहा था, सीआरजीओस मटेरियल का यूज कर रहे थे हम लोग कोर। और वो बनाने के लिए हम लोगों ने एक हिस्टेरिसिस कर्व भी देखा था, सीआरजीओस तक कैसे आए हम लोग, वो सारी हम लोगों ने ट्रेवलिंग देखी कि कैसे कास्ट आयरन से हम लोग धीरे धीरे मिक्सिंग करते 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 हम लोग सीआरजीओस तक पहुंचे थे। अगर गाइस मैं आपसे बोलूं कंस्ट्रक्शन फीचर में एक चीज और कि कोर का मटेरियल तो आपको पता है कि high permeable material that is called cold rolled grain oriented sheet steel या सीआरजीओस जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। अगर आपसे कोई बोला जाए कि बताइए shape of the core material क्या होगा, शेप क्या होगा, तो देखिए गाइस शेप में हमारे पास क्या है, सबसे पहले आपका पास रेक्टेंगुलर शेप, जो कि बार बार हम लोग जो ड्रॉ कर रहे हैं ट्रांसफार्मर रेक्टेंगुलर से ही ड्रॉ करेंगे समझने के लिए। बट अगर और कंस्ट्रक्शन एक्चुअल कंस्ट्रक्शन फीचर पे जाएं तो दो चीजें हमारे पास, एक रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप का बोल सकते हैं और दूसरा क्या बोल सकते हैं हम लोग, सर्कुलर शेप का। जस्ट लाइक ये मैंने आपको बता दिया है, ये कैसा शेप है, यहाँ पे ये जो शेप है मैंने टॉप व्यू से बनाया है सिर्फ और सिर्फ, ये पूरा लिम्ब, और सर्कुलर होता तो ये सर्कुलर फॉर्म में इस तरीके से जाता और इनके ऊपर वाइंडिंग रैपअप होती, वाइंडिंग इस तरह से रैपअप होती, इसके ऊपर भी वाइंडिंग ऐसे रैपअप होती अगर होती तो, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि दोनों मटेरियल से, एक स्क्वायर भी हमारे पास पॉसिबिलिटी है और दूसरा किससे बना सकते हैं हम लोग, सर्कुलर से बना सकते हैं। स्क्वायर या रेक्टेंगुलर, अगर मान लीजिए तो फर्ज कीजिए कि मैं अगर दोनों का वॉल्यूम ऑफ आयरन सेम ले लूं, मतलब सेम आयरन मटेरियल ले लूं और वॉल्यूम सब आयरन का जो है दोनों के लिए सेम ले लूं, तो मुझे लिस्ट कॉपर जो मिलेगा वो काय में मिलेगा, सर्कुलर में। क्योंकि पैरामीटर क्या है, सर्कुलर शेप का जो पैरामीटर है, पैरामीटर जो है वो है least in circular shape, least in circular. Circular outer perimeter क्या है, इसका कम होने की वजह से यहां पर क्या होगा, लेस कॉपर यूज होगा, less copper used, less copper used, ठीक है। अगर मैं सर्कुलर शेप अगर उठाता हूं, उससे डिजाइन करता हूं कोर, तो इसके ऊपर जो पेरिफेरल में जो इसके पेरीमीटर के ऊपर वाइंडिंग रैपअप होगी, उसके लिए जितना मटेरियल यूज चाहिए मुझे, जो भी मटेरियल कॉपर का मटेरियल है वो क्या है, कम लगेगा, क्योंकि इसका पेरीमीटर कम है। गाइस ध्यान से सुनना, इन दोनों का क्या है, मैं कब कंपैरिजन कर रहा हूं, जब इन दोनों का वॉल्यूम से आयरन मटेरियल सेम यूज हो रहा है और same amount of same volume है और same amount of iron use हो रहा है, तब की बात कर रहा हूं, ठीक है। बट दिक्कत एक और चीज की हो गई कि कोर को हम लोग डायरेक्टली ऐसे तो यूज नहीं करेंगे, बीच बीच में क्या करेंगे, लेमिनेशंस भी देंगे, बीच बीच में क्या करेंगे, लेमिनेशंस कट डाउन करके लेमिनेशंस भी देना पड़ेंगे, यहां पर भी लेमिनेशंस देना पड़ेंगे मुझे, यहां पर भी लेमिनेशंस देना पड़ेंगे। तो अब देखो यहां एक साइज की लेमिनेटिंग स्ट्रिप्स ही पूरे में काम आएगी, बट यहां पर क्या होगा, लेमिनेटिंग स्ट्रिप्स जो होगी बार बार उसका साइज क्या होते जाएगा, बदलते जाएगा। इस वजह से इसका कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। इस वजह से हम क्या करेंगे कि इसमें देखो, इसमें क्या लेमिनेटिंग स्ट्रिप्स का एक फायदा है और इसमें क्या नुकसान है हमारा। एक क्या फायदा है इसमें, कॉपर यूज कम हो रहा है। इसमें एक और नुकसान है इस वाले में, क्योंकि जो ये हमारे शार्प कॉर्नर होंगे ना, ये शार्प कॉर्नर, ये हमारे मटेरियल को वाइंडिंग्स वगैरह या लेमिनेशंस करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है शार्प कॉर्नर की वजह से। इस वजह से हम क्या करते हैं, इन दोनों की प्रॉपर्टी का, क्योंकि इसमें क्या है, एक प्रॉपर्टी क्या है कि लेमिनेटिंग स्ट्रिप्स क्या है सेम साइज की यूज हो रही है। इसमें क्या डिसएडवांटेज है कि लेमिनेटिंग स्ट्रिप्स का जो साइज है वो क्या है, बार बार बदल रहा है। एक फायदा इसमें क्या है, इसमें है कॉपर अमाउंट क्या है, लेस कॉपर यूज हो रहा है, इसमें कॉपर ज्यादा लगेगा। तो दोनों के क्या है, कुछ डिसएडवांटेज है कुछ एडवांटेज है। हम लोगों ने क्या करा, बड़ी आसानी से बड़ी चालाकी से हम लोगों ने क्या करा, दोनों को मिक्स कर देते। एक काम करते, दोनों को जब मैं प्लस कर दूं, इन दोनों को मिला दूं, तो मेरे पास कुछ इस तरीके से आएगा, जिसको बोलते हैं टू स्टेप्ड कोर, या फिर इसका फेमस नेम क्या है, क्रूसीफॉर्म। इसमें क्या होता है, देखिए इस तरह से हम लोग स्लाइस, ये रेक्टेंगुलर स्लाइस हो गई हमारी, और साथ में ये स्लाइस इस तरीके से डिजाइन होती है कि सर्कुलर शेप ले ले इसका, ये क्या ले ले, सर्कुलर शेप ले ले, कि बड़ा फिर छोटा फिर छोटा छोटा, जैसे कि इस तरीके से बड़ा हो गया फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा फिर छोटा, इस तरीके से एक ये सर्कुलर में जाता जाए, ये सर्कुलर शेप बनाता जाए। ठीक है गाइस, इससे फायदा क्या होगा, अभी देखो टू स्टेप्ड कोर बोलते हैं हम लोग, हो सकता है थ्री स्टेप्ड फोर स्टेप्ड भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी हो सकती है, बट टू स्टेप्ड कोर को हमारा जो फेमस नाम है इसका है क्रूसीफॉर्म। देखो इसमें क्या होता है, एक सेंट्रल में हम लोगों ने लगा दिया, सेंट्रल रेक्टेंगुलर स्लाइस लगा दी, उसके बाद में एक लेमिनेशन लगाया। ये रेड कलर के क्या दिख रहे हैं, ये सारे के सारे लेमिनेशन है, जिसका साइज कितना है 0.4 mm, और ये जो रेक्टेंगुलर से इसके साइज कितने हैं 4 mm। ठीक है, तो यहां पर ये वाले का एरिया जो होगा A1, इसका फिर A2, फिर इसका A3, फिर इसके साइड वाला भी ये A2 A2 क्या रहेंगे आइडेंटिकल, फिर इस वाली पोजीशन पे क्या रहेंगे A3 A3 identical. मतलब सेंट्रल में जो एक है A1 area, उसके बाजू इधर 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 जो उसके आसपास के जितने हैं तो बैलेंसिंग करते हुए एरिया जाएंगे। इस वजह से क्या होगा, बैलेंसिंग भी अच्छी रहेगी। ठीक है गाइस, तो ये कुछ इस तरह के मैंने शेप बताया है कि ये यहाँ पे जो गैपिंग है तो ये इधर से आने वाला यहाँ पे क्या हो जाएगा, अटैच हो जाएगा, और इस तरीके से ये एक लिम्ब बनता है। ऐसा नहीं कि डायरेक्टली गए और लिम्ब लगा दिया हम लोगों ने। ठीक है, इसको कट डाउन करके कट डाउन करके। तो आज से आपको क्या याद रखने का काम की चीज क्या है यहां से, कि शेप ऑफ the core क्या होना चाहिए ट्रांसफार्मर का, क्रूसीफॉर्म या टू स्टेप्ड कोर भी बोल सकते हैं। देखो गाइस, अब इसमें हुआ क्या, इसमें अगर मैं एक्चुअल एरिया की बात करूं, एक्चुअल एरिया क्या होगा कोर का, लेमिनेशंस वगैरह तो काम आएगी नहीं। ये लेमिनेशंस क्यों कर रहे हैं, to prevent eddy current, to prevent Prevent eddy current, eddy current से बचने के लिए एडी करंट को हमको क्या करना है, मिनिमम करना है, ठीक है। क्यों ऐसे मिनिमम करते हैं वो आगे देखेंगे हम लोग। अब देखिएगा यहां पर अगर मैं एक्चुअल एरिया की बात करूं तो एक्चुअल एरिया क्या हो जाएगा, A1 plus क्या बोल सकते हैं हम लोग, 2 times of A2 plus A3, ठीक है। 2 टाइम्स 2 A2 है, 2 A3 है, तो मैं लिख सकता हूं 2 times of A2 plus A3। और अपरेंट एरिया क्या हो गया, एरिया किसका, सर्कुलर शेप का एरिया, सर्कुलर शेप का एरिया जिसके अंदर लेमिनेशंस भी है, जिसके अंदर क्या है, लेमिनेशंस भी है। तो जब हम लोग ईएमएफ इक्वेशन निकालेंगे तो उसमें आपने जो ईएमएफ इक्वेशन पढ़ी होगी, जो कि मैं डिराइव करूंगा आगे आने वाले लेक्चर्स में, उसमें जो एरिया आता है वो एरिया कौन सा होता है, वो एक्चुअल एरिया होता है। बट असल में तो एरिया में क्या होगा, पूरा लेमिनेशंस वगैरह भी काउंट होंगे, तो वो टोटल एरिया क्या हो जाएगा, अपेरेंट एरिया। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, ईएमएफ इक्वेशंस में कई बार हम लोग क्या यूज कर लेते हैं, जो एरिया, जो ये वाला जो एक फैक्टर इंट्रोड्यूस करता हूं यहां से, उसका नाम है स्टेकिंग फैक्टर। क्या है उसका नाम, स्टेकिंग फैक्टर। इसका एक और नाम बोल सकते हैं हम लोग, इसका एक और नाम बोल सकते हैं laminating factor, laminating factor, laminating factor, जो कि क्या होता है, actual area upon apparent area, apparent area, ठीक है, apparent area, actual area upon apparent area. तो मुझे पता है अपरेंट एरिया क्या होगा, ज्यादा होगा, तो ये हमेशा ये जो फैक्टर है लगभग लगभग 0.7 टू 0.9 हो सकता है, ठीक है, आपको गिवन क्वेश्चन में वैल्यू होगी। बट आमतौर पे जो गेट में है वो इतना डिटेलिंग नहीं होता है, डायरेक्टली आपको जो एरिया दे रखा है वो एक्टिव एरिया या फिर क्या बोल सकते हैं हम लोग, एक्चुअल एरिया गिवन होता है डायरेक्टली। तो जो ईएमएफ इक्वेशन में यूज करते हो डायरेक्टली कौन सा एरिया यूज करते हैं हम लोग, एक्चुअल एरिया ही यूज करते हैं। बट मान लीजिए आपको न्यूमेरिकल में अगर स्टेकिंग फैक्टर या लेमिनेटिंग फैक्टर गिवन है तो फिर आपको क्या निकालना पड़ेगा, अपरेंट ये वाला फैक्टर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसकी वजह से इंड्यूस ईएमएफ थोड़ा सा कम हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो इसको क्या बोल सकते हैं, एक्टिव एरिया भी बोल सकते हैं, जिसमें कोर का सिर्फ और सिर्फ एरिया लिया है हम लोगों ने। इसके अंदर क्या बोल सकते हैं, ग्रॉस एरिया बोल सकते हैं कि उसमें लेमिनेशन है वो भी हम लोगों ने काउंट कर लिया है। जस्ट लाइक आप अगर 1 kg sugar लेने जाते हो किसी किराने की दुकान पर, तो क्या होता है, शुगर के साथ साथ किसका वेट हो जाता है, जिस आप कैरी बैग में जिसमें लेके आ रहे हो उसका भी वेट हो जाता है। तो अगर मैं शुगर और कैरी बैग का वेट ले लूँ तो वो क्या हो गया, मेरा अपरेंट एरिया हो गया या फिर ग्रॉस एरिया बोल सकते हैं। और एक्चुअल एरिया किसका होगा, शुगर का होगा सिर्फ और सिर्फ। कैरी बैग को माइनस करेंगे तो एक्चुअल एरिया, तो एक्चुअल एरिया हमेशा क्या होगा, कम होगा, अपरेंट एरिया क्या होगा, ज्यादा होगा, इस वजह से रेशियो क्या होगा, ऑलवेज लेस देन 1 होगा, ठीक है। इसको लेमिनेटिंग फैक्टर भी बोलते हैं। कई बार ईएमएफ इक्वेशन में जो एरिया होता है वो कौन सा, बाय डिफॉल्ट अगर स्टेकिंग फैक्टर नहीं दे तो हम कौन सा एरिया यूज करते हैं, अपरेंट और एक्चुअल बराबर मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि लेमिनेशन वगैरह की इंफॉर्मेशन तो होती नहीं है हमारे यूजी कोर्स में।
तो अगर गिवन हो स्टैकिंग फैक्टर तो स्टैकिंग फैक्टर का मल्टीप्लाई करेंगे। मैं आगे चल के क्वेश्चन जरूर करवा दूंगा आपको, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से आपको आज से ये पता चल गया कि कोर मटेरियल का मटेरियल क्या होता है, सीआरजीओस मटेरियल से बना होता है, उसका शेप क्या होता है, क्रूसीफॉर्म होता है, ठीक है गाइस। तो इस तरीके से चलिए अब जल्दी जल्दी हम लोग का एक बकोल्स रिले कंस्ट्रक्शन का पार्ट और बचा है, उसके बाद हम लोग क्या आएंगे, टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर की बात करेंगे।